Hello everyone, welcome to Beginners Bank MCQ series का क्लास 4 आज हम आप सबके लिए लेकर के आए हैं, जिसमें हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे accounting के for the exam of UPSC, EPFO, EO/AO and APFC। Accounting का ये MCQ series का क्लास 3 समझ लीजिए, क्योंकि accounting के मैंने 3 MCQ बना दिए हैं। वैसे हम लाइन से MCQ series चला रहे हैं जिसमें अलग अलग सब्जेक्ट्स को हम देख रहे हैं। जिसमें सबसे नंबर 1 क्लास जो आया था इसमें हमने मॉडर्न हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस देखे थे। नंबर 2 क्लास में हमने accounting के क्वेश्चन देखे थे। क्लास 3 में हमने साइंस के क्वेश्चन देखे थे और आज क्लास 4 है जिसमें हम फिर से एक बार accounting के क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। आपको 10 क्वेश्चन मिलेंगे और आपको अपना स्कोर चेक करके बताना है कि 10 में से आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि मेरे 500 सब्सक्राइबर अब बहुत जल्द कंप्लीट होने वाले हैं। मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि आप सबने मेरे पढ़ाने के तरीके को पसंद किया है, एज अ टीचर मुझे एक्सेप्ट किया है और मैं समझती हूँ कि ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। अगर 100 भी स्टूडेंट्स आपको सपोर्ट करें तो ये भी एक कोई सामान्य अचीवमेंट नहीं होता और मुझे तो 500 करने वाले हैं तो मैं इसे बड़ा अचीवमेंट ही समझती हूँ, क्योंकि ये कोई एंटरटेनमेंट चैनल नहीं है, ये कोई कुकिंग चैनल नहीं है, ये एक स्टडी चैनल है और आपने मेरे पढ़ाने के तरीके को पसंद किया है तो मैं इसे एक बड़ी बात मानती हूँ। इसलिए 500 सब्सक्राइबर के कंप्लीट होने के उपलक्ष्य में मैंने कुछ कम्युनिटी पोस्ट शेयर की है जिसमें मैंने आपसे पूछा है कि UPSC EPFO की प्रिपरेशन तो हम आपके लिए करा ही रहे हैं, लेकिन UPSC EPFO के बाद आप कौन कौन से एग्जाम को टारगेट करेंगे जिसके लिए हम आपके लिए तैयारी करवाएं UPSC EPFO के बाद। इसके अलावा मैंने आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा है कि आपके फ्यूचर गोल्स क्या हैं, किस प्रकार मैं एज अ टीचर आपकी हेल्प कर सकती हूँ। इसके साथ मैंने आपसे ये भी पूछा है कि आप ऐसा कौन सा सब्जेक्ट है जो आपको बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है आपके एग्जाम के लिए, आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए, जिसे आप चाहते हैं कि मैं बहुत ही सिंपल तरीके से आपको पढ़ाऊँ। अगर मैं ऐसा कर सकी तो मेरे लिए ये बहुत ही खुशी की बात होगी। तो ये सब आप मुझे कमेंट में ज़रूर बता दें। कम्युनिटी पोस्ट में भी मैंने सारे क्वेश्चंस लिख दिए, आप जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ आप मुझे कमेंट में अपने उत्तर बता दें, क्योंकि हम जो 500 सब्सक्राइबर के कंप्लीट होने पर वीडियो लाएंगे वो वीडियो होगा Q&A video, जिसमें आपके जो भी क्वेश्चन है, चाहे वो स्टडी से रिलेटेड हो या कुछ आप मेरे बारे में भी यदि जानना चाहते हैं, वो भी अगर क्वेश्चन है तो वो सारे के सारे क्वेश्चन के आंसर मैं उस वीडियो में दूंगी, जो कि 500 सब्सक्राइबर के कंप्लीट होने के बाद आपको मिल जाएगा। I hope कि आपको मेरा ये एक नया पैटर्न जो मैंने पहली बार Q&A बनाने का फैसला किया है पसंद आएगा। तो चलिए अब हम लेट नहीं करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैंने जो आपसे क्वेश्चन पूछे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर और आपको मुझे बताना है कि आपके 10 में से कितने सही हुए। The concept which assumes that the business will last definitely is going concern, conservatism, money measurement and periodicity. देखिए accounting में मैंने आपको सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़ाए हुए हैं, जो भी हमारी क्लासेस हुई हैं उसमें हमने सारे के सारे आपको कॉन्सेप्ट पढ़ाए हैं। जिसमें मैंने आपको बताया था कि अगर कोई बिजनेस आप स्टार्ट करते हैं तो आप ऐसा तो सोच के नहीं स्टार्ट करते कि आज मैंने बिजनेस स्टार्ट किया है और कल मैं इसे बंद कर दूंगा। आप तो यही सोच के बिजनेस को स्टार्ट करते हैं कि ये बिजनेस मैंने स्टार्ट किया और ये लॉन्ग में जाएगा, यानी लंबे समय तक ये बिजनेस रन होगा और हम इससे प्रॉफिट जनरेट करेंगे, यानी कि the business will last indefinitely is. तो ये कौन सा कॉन्सेप्ट कहता है? ये कहता है going concern concept. Going concern concept कहता है कि जो बिजनेस है वो गोइंग रहेगा, यानी चलता ही रहेगा, बंद नहीं होगा, क्योंकि बिजनेस को हमने चलाने के लिए स्टार्ट किया है, ना कि बंद करने के लिए। तो इसका आंसर ये हो जाएगा option A.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और आपको मुझे कमेंट में उत्तर भी बताने हैं। In 1 March 2021 Rahul pay rent is 4500 which is, 1 मार्च 2021 को राहुल ने रेंट पे किया 4500 रुपये का। तो ये क्या है? ये एक इवेंट है, ये एक ट्रांजैक्शन है, ये दोनों हैं ए एंड बी, या इनमें से कोई भी नहीं। इसका जो उत्तर है वो मैंने आपको जो MCQ series हमारा पहला हुआ था accounting का, यानी क्लास 2 में मैंने आपको स्पष्ट बताया था और वहाँ पे मैंने आपको डिफाइन भी किया था कि इवेंट एंड ट्रांजैक्शन में क्या अंतर होता है। चलिए मैं आपको एक बार यहाँ पे और बता देती हूँ। सबसे पहले इसका आंसर आप देख लीजिए। देखिए 1 मार्च 2021 को राहुल जो है वो रेंट को पे कर रहा है। पे मतलब क्या कर रहा है कि उसके पास जो पैसे हैं वो पैसे वो ओनर को, मालिक को दे रहा है, यानी एक प्रकार का ट्रांजेक्शन कर रहा है ना भाई। उसके खाते में पैसे होंगे और वो पैसे उसने ओनर को दे दिए हैं, तो ये ट्रांजेक्शन हुआ। लेन देन, लेन देन को हम बोलते हैं ट्रांजेक्शन accounting में। तो ये हो गया हमारा ट्रांजेक्शन। I hope कि इसका तो आंसर आप समझ गए होंगे। अब ये इवेंट क्या होता है? देखिए अगर क्वेश्चन में ये बोल देता है कि राहुल ने रेंट तो पे कर दिया 4500 का और उसके बाद राहुल के बैंक अकाउंट में समथिंग कुछ रुपए बचे, मान लीजिए 3000 रुपये बचे, तो अब ये क्या बता रहा है कि ये चीज़ें बची हुई हैं। आपके जैसे बिजनेस में होता है कि इन्वेंट्री में इतना सामान बचा हुआ, आपके बैंक में होता है कि इतना पैसा बचा हुआ है, तो ये एक इवेंट हो गया। अगर पे हो रहा है तो वो ट्रांजेक्शन है और पे होने के बाद जो बच गया, अगर इस विषय में क्वेश्चन बात कर रहा है तो वो इवेंट हो जाता है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। In which concept is share capital account to shown liability side of the balance sheet, यानी कौन से कॉन्सेप्ट में हम कैपिटल को लाइबिलिटी साइड में डालते हैं बैलेंस शीट के अंदर, गोइंग कंसर्न में, मनी मेजरमेंट में, दोनों में A and B and business entity में। तो मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था, business entity concept, business entity concept या जिसको हम इकोनॉमिक एंटिटी कॉन्सेप्ट भी बोल सकते हैं। वो क्या कहते हैं कि मान लीजिए कि जो बिजनेस है, कोई व्यक्ति मान लीजिए बिजनेस स्टार्ट कर रहा है, तो जो बिजनेस होगा और जो वो व्यक्ति होगा, ये मान लीजिए एक व्यक्ति है, ये व्यक्ति होगा, ये दोनों अलग अलग पर्सन गिने जाएंगे। यानी बिजनेस में जो भी प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो बिजनेस का गिना जाएगा और जो व्यक्ति का जो भी प्रॉफिट एंड लॉस होगा वो व्यक्ति का गिना जाएगा। तो अगर कोई व्यक्ति अपने बिजनेस से कुछ भी पैसा निकालता है, मान लीजिए ये व्यक्ति है जिसने बिजनेस स्टार्ट किया है, ये अपने बिजनेस से कुछ पैसा निकाल रहा है, तो अब बिजनेस से तो निकाला गया है, चाहे वो व्यक्ति उसका ओनर ही क्यों ना हो, लेकिन उसने पैसा बिजनेस से लिया है, तो बिजनेस पे तो ये एक प्रकार का उधार हो गया ना कि आपने बिजनेस से निकाले, जबकि बिजनेस का पैसा तो बिजनेस के लिए था। तो उसको हम लायबिलिटी साइड में लिखते हैं, यानी कि देनदारी के साइड में लिखते हैं कि अगर आपने यहाँ से लिया है बिजनेस से पैसा तो देना भी पड़ेगा आपको। तो इसी को होते हैं लायबिलिटी साइड में जब हम कैपिटल को शो करते हैं तो वो कौन सा कॉन्सेप्ट होता है, वो होता है बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट। क्योंकि बिजनेस एंटिटी कॉन्सेप्ट कहता है कि बिजनेस एंड ओनर अलग अलग है और अगर बिजनेस से पैसा ओनर लेता है तो उस पैसे को लायबिलिटी साइड में लिखा जाएगा, उधारी साइड में लिखा जाएगा, क्योंकि उस पैसे को बाद में चुकाना भी पड़ेगा। तो I hope कि ये क्वेश्चन आप समझ गए हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
In which concept is created both account debit and credit. ये तो आप बहुत आसानी से बता लेंगे क्योंकि मैंने कई बार आपको बताया है। accounting में हम एक शीट तैयार करते हैं जिसे बोलते हैं बैलेंस शीट। जैसे कि बैंकिंग में होता है ना कि आपको पासबुक मिलती है, वैसे accounting में एक शीट तैयार होती है बैलेंस शीट, जिसमें हम एक साइड डेबिट लिखते हैं और एक साइड हम क्रेडिट लिखते हैं और लास्ट में हम उसे टोटल करते हैं। ये मैंने आपको कई बारी बताया हुआ है अपने क्लासेस में। तो डेबिट एंड क्रेडिट दोनों किस चीज़ में आएंगे? Balance sheet. जब बैलेंस शीट आप तैयार करेंगे तो आप डेबिट एंड क्रेडिट दोनों को उस पर मेंशन करेंगे। I hope कि ये क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब ये फिफ्थ क्वेश्चन आया है, इसको थोड़ा अच्छे से समझिएगा क्योंकि ये एक प्रकार का न्यूमेरिकल भी है accounting का और इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में। अब businessman purchased good of rupees 25 lakhs and sold 80% of goods during the accounting year. The market value of the remaining goods was 4 lakh. He valued the inventory at cost. He violated the concept of consistency, conservatism, both A and B, none of the above. अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक बिजनेसमैन है, उसने 25 लाख का जो सामान है, गुड्स है, वो परचेस किया। ओके, इसके बाद उसने क्या किया कि उस 25 लाख का जो सामान लिया था उसमें 80% जो सामान है, गुड्स है, उसे एक साल यानी accounting ईयर मतलब 1 ईयर के अंदर अंदर उसे सेल कर दिया। और उसके बाद जो मार्केट वैल्यू थी, जो बचे हुआ सामान था, उसकी मार्केट वैल्यू थी 4 लाख और उसने उसको इन्वेंट्री में इसी कॉस्ट में नोट कर लिया। तो उसने कौन से कॉन्सेप्ट को वायलेट किया है? तो आप सबसे पहले यहाँ पे निकालिएगा। देखिए 25 लाख का सामान है और 80% तो सोल हो गया है, तो हम इसको ऐसे निकालते हैं ना, इसको यहाँ से ऐसे कट कर देंगे तो ये हमारा कितना आ जाएगा, तो ये हमारा आ जाएगा 20 लाख। इसका मतलब हमारे पास 20 लाख का जो गुड्स है वो भी हमने सेल किया है। 25 लाख में 20 लाख का हमने सेल कर लिया। तो अब देखेंगे यहाँ पे कि हमारे पास कितना बचता है। देखिए 25 लाख का तो गुड्स था, हमने 20 लाख का सेल कर दिया, तो 25 में जब आप 20 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा? बचेगा आपका 5 लाख। लेकिन यहाँ पे तो ये 4 लाख दिखा रहा है, इसका मतलब इसको 4 लाख दिखा रहा है यहाँ पे, तो इसका क्या मतलब हुआ कि इसमें ये 1 लाख एक्स्ट्रा दिखा रहा है, दिखा रहा है ना। तो इसका क्या मतलब हुआ कि उसको बिजनेस में प्रॉफिट हो रहा है और उसने उसको 4 लाख में लिख दिया है इन्वेंट्री में। मतलब उसने जो मार्केट वैल्यू है, जो बचा हुआ गुड्स है, उसको 4 लाख में लिखा है, जबकि उसको यहाँ पे 1 लाख का प्रॉफिट हो रहा है। और बिजनेस में एक कॉन्सेप्ट होता है जिस कॉन्सेप्ट का नाम है कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट, जो कि कहता है कि बिजनेस में आपके जितने भी प्रॉफिट होंगे उन्हें आपको नोट नहीं करना है, बल्कि लॉसेज आप नोट करेंगे। और आप यहाँ पर प्रॉफिट को भी नोट कर रहे हैं। मैंने कंजर्वेटिज्म आपको रूढ़िवादी से बताया था ना कि रूढ़िवादी लोग क्या सोचते हैं कि जितना भी खराब खराब चीज़ें हो रहा है उसे ज़रूर नोट करेंगे, जो अच्छी अच्छी चीज़ें हो रही है उन्हें नोट करने की क्या ज़रूरत। मैंने आपको समझाने के प्रोस्पेक्टिव से क्लास में आपको कई बार बताया है। तो कंजर्वेटिज्म के हिसाब से प्रॉफिट को हम नोट नहीं करते हैं, जबकि होने वाले लॉसेस को हम नोट करते हैं। और यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा था, हमने देखा था 5 लाख का था, लेकिन यहाँ 4 लाख यानी 1 लाख का प्रॉफिट हो रहा था और हमने प्रॉफिट को नोट कर लिया है, जो कि कंजर्वेटिज्म कॉन्सेप्ट को वॉयलेट करता है, यानी कि उसके विपरीत जाके काम करता है। वॉयलेट का मतलब कि इस कॉन्सेप्ट के विपरीत आपने accounting को किया है, तो कौन सा कॉन्सेप्ट है जिसको आपने वॉयलेट किया है, वो है कंजर्वेटिज्म। तो I hope कि ये क्वेश्चन आप अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आप समझ गए हैं तो एक लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which concept is not connected with accounting. Accounting में कौन सा कॉन्सेप्ट नहीं होता? देखिए कॉस्ट कॉन्सेप्ट तो होता है, मैंने आपको बताया हुआ है, मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट भी होता है, कंसिस्टेंसी कॉन्सेप्ट भी होता है, इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। जो इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट होता है वो बिजनेस एंटिटी या इकोनॉमिक एंटिटी कॉन्सेप्ट होता है, केवल इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता। चलिए next question, accounting is, accounting क्या होती है? कई बार मैंने आपको डेफिनेशन बताई है, चलिए एक बार और डेफिनेशन बता देते हैं। accounting होती है IMRCSAC, यानी identification, identifying, measuring, recording, classifying, summarising, analysing and communicating. तो accounting क्या है? रिकॉर्डिंग डाटा, हाँ हम यहाँ रिकॉर्ड करते हैं। मेजरिंग ऑफ the data, हाँ हम मेजर भी करते हैं। एनालाइज डाटा, हाँ हम एनालाइज भी करते हैं। यानी accounting में सारी चीज़ें आती हैं, ऑल ऑफ the above. ये डेफिनेशन मैंने आपको इतनी बार हटाई है IMRCSAC कि अगर आपने हमारे क्लासेस देखे हैं तो अब तक तो आपको accounting की डेफिनेशन रट गई होगी, और अगर डेफिनेशन रट गई है तो ये छोटे छोटे accounting से रिलेटेड क्वेश्चन तो आपके लिए चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे। चलिए next question, what is the full form of GAAP. ध्यान दीजिएगा, फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं accounting में। 2017 में भी फुल फॉर्म से रिलेटेड पूछा गया था, जिसमें IFRS का फुल फॉर्म पूछा था। आपको बताना है कमेंट में IFRS का फुल फॉर्म क्या है। मैंने आपको जो प्रीवियस ईयर हमारा MCQ हुआ था उसमें मैंने आपको बताया था, तो इसमें आपको मुझे कमेंट में बताना है। मगर यहाँ पे पूछा जा रहा है कि गैप का फुल फॉर्म क्या है, तो गैप का फुल फॉर्म होता है जनरल एक्सेप्टेड accounting प्रिंसिपल। जितने भी फुल फॉर्म है उस पर ध्यान दीजिएगा क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हम नाइन्थ क्वेश्चन में आ गए हैं। Radhika enterprise follow the written down method of depreciation machinery year due to after year. देखिए राधिका एंटरप्राइजेस है जो कि एक accounting में मेथड है रिटन डाउन मेथड। कई मेथड्स होते हैं ना, तो एक जैसे रिटन डाउन मेथड हो गया, एक SLM method हो गया, कई प्रकार के ऐसे मेथड्स होते हैं। तो राधिका रिटन डाउन मेथड को यूज़ कर रही है for depreciation machinery year due to after year. Depreciation का मतलब होता है कोई मशीन अगर आप लगातार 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 कई सालों यूज़ कर रहे हैं तो उसकी जो कॉस्ट है वो घट जाती है। जैसे मान लीजिए आपने कोई, मान लीजिए कूलर लिया आपने और उसको 3-4 साल चलाए तो 3-4 साल बाद उसकी उतनी कीमत तो नहीं रहेगी ना जितनी अभी है। तो उसी प्रकार मशीनरी में उसकी कॉस्ट घटती है, उसको हम बोलते हैं डेप्रिसिएशन, जिसे हिंदी में अगर आप जानना चाहें तो डेप्रिसिएशन को बोलते हैं मूल्य ह्रास। मूल्य ह्रास।
तो इसमें राधिका एंटरप्राइजेज ने रिटर्न डाउन मेथड को यूज़ किया है डेप्रिसिएशन मशीनरी में due to after year to year, यानी लगातार कई सालों तक। तो ये कौन सा मेथड होगा? ये होगा हमारा कंसिस्टेंसी मेथड, जो कि कहता है कि बिजनेस में अगर आपने किसी एक मेथड को यूज़ किया तो उस पर कंसिस्टेंट रहिए, लगातार एक ही मेथड को यूज़ करिए। क्योंकि मान लीजिए आज आपने रिटर्न डाउन मेथड यूज़ कर लिया, कल आपने SLM method use कर लिया, तो जो accounting का जो टोटल आएगा ना वो बड़ा अजीब सा आ जाएगा, फिर आप समझ ही नहीं पाएंगे कि मैंने क्या ही किया हुआ है। इसलिए अगर एक मेथड का आप प्रयोग कर रहे हैं तो एक ही मेथड का प्रयोग करना होता है। जैसे कहते हैं ना कि अगर एक सब्जेक्ट को पहले पढ़ रहे हैं तो पहले उस पर ही फोकस कीजिए, एक साथ सारे दिमाग में चलाएंगे तो बहुत ही कंफ्यूजन हो जाएगा। उसी प्रकार accounting में कंसिस्टेंसी मेथड होता है, जो कहता है कि एक कॉन्सेप्ट अगर आपने पकड़ लिया है तो उस पर कंसिस्टेंट रहिए, उस पर लगातार रहिए, उसी को फॉलो करते रहिए। तो I hope कि ये क्वेश्चन आपके समझ में आ गए होंगे। 9 क्वेश्चन हो गए, आपको बताना है कि अब तक आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। चलिए बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन देखते हैं और बताना है आपको कि आप 10 में से कितने क्वेश्चन कर पाए हैं। Accounting is used by, ये मैंने आपको बताया है accounting किनके किनके द्वारा प्रयोग की जाती है, यूज़ की जाती है। ओनर्स तो ऑफकोर्स करते ही हैं, भाई ओनर हैं, बिजनेस खड़ा किया है तो उन्हें तो accounting की सारी इन्फॉर्मेशन चाहिए। मैनेजर भी करते हैं क्योंकि मैनेज करते हैं पूरे बिजनेस को, और एम्प्लॉयज़ तो काम ही कर रहे हैं तो वो भी accounting को यूज़ करेंगे। तो क्या हो जाएगा? ऑल हो जाएगा। Accounting is used by business managers and business owners, managers and employers. तो ये accounting के 10 क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। इससे पहले भी हम 10 डिस्कस कर चुके हैं, और इससे पहले एक बार और हमने accounting के 10 क्वेश्चन डिस्कस किया, तक हम 30 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं और कई क्लासेस भी आपकी थ्योरी वाली हम ले चुके हैं। तो आपको सारे अगर आपने देखे हैं तो बहुत अच्छा, नहीं देखे तो एक बार उसे ज़रूर देख लीजिएगा। अगर वीडियो को यहाँ तक पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही जो इसकी MCQ की PDF है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको हमारे टेलीग्राम पर दे देती हूँ। टेलीग्राम का जो लिंक है वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाकर एक बार ज़रूर चेक कर लें। यहाँ पर मैंने APFC का कंप्लीट PDF का पैकेज आपके लिए दिया है, जिसमें हम APFC के लिए 499 में आपको industrial relation, labour law, social security law, social security scheme, culture, heritage, globalisation, development, population and insurance की कंप्लीट PDF देंगे केवल 499 में। यदि लेना चाहें तो आप डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लीजिए, वहाँ हमारा ईमेल आईडी, हमारा व्हाट्सएप आपको सब मिल जाएगा, कैसे आपको संपर्क करना है, कैसे आप परचेज करेंगे, सारी की सारी जो डिटेल है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और मान लीजिए आप EO के लिए केवल 3 सब्जेक्ट की PDF लेना चाहते हैं तो आपको 399 में मिल जाएगी, जिसमें आपको industrial relation and labour laws की PDF, social security laws की PDF and social security schemes की PDF मिल जाएगी। तो यदि आप लेना चाहें तो एक बार डिस्क्रिप्शन को जरूर चेक कर लें। वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.